हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। पुलिस विभाग में डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस टॉपिक्स पर बने हैं और लगातार आप लोगों के एक कॉमन से प्रश्न आते हैं और मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि आपको जिस टॉपिक पर भी वीडियो चाहिए आप उस पर कमेंट अपना अपना बहुमूल्य कमेंट कर दिया करिए। तो आप सभी मित्रों ने एक टॉपिक को सजेस्ट किया कि ASP और DSP ये दो कॉमन टर्म्स हैं, दो कॉमन पद हैं पुलिस विभाग में। इन दोनों के ऊपर थोड़ा प्रकाश डालने की कृपा करें, या कह सकता हूँ मैं बेसिक टर्म में कि इनको आसान शब्दों में बताइए कि इन दोनों में कौन सा पद ज़्यादा बड़ा है, कौन सा पावर्स ज़्यादा बड़े हैं और कैसे इन पदों तक पहुंचा जा सकता है वगैरह वगैरह, क्योंकि क्यूरियोसिटी सबके अंतर्मन में होती है और जानना सबका अधिकार होता है, है ना। तो आज हम लोग बातचीत करेंगे यही दो टर्म ASP और DSP के बारे में। पुलिस विभाग के दो प्रमुख पद हैं और क्या दोनों पद सेम हैं? कई लोगों ने इतना भी कमेंट किया कि दोनों पद सेम हैं, तो इनमें खासियत क्या है? तो मैं पहले बता दूं दोनों पद सेम नहीं हैं। यहीं से हम लोग जानकारी प्रारंभ करते हैं। जहां पर क्वेश्चन मार्क आ जाता है हम उसको जानने की पूरी कोशिश करते हैं। और नॉलेज सबसे बड़ा टूल है हमको कहीं भी खड़े होकर अपनी बात रखने का। तो चलिए बातचीत प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले हम लोग बातचीत करेंगे ASP की, है ना। ASP क्या होता है? ASP का फुल फॉर्म होता है असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, ठीक है। ये क्लास वन ऑफिसर होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत। क्लास वन ऑफिसर पता है, class one, class two, class three, class four, चार क्लासेस डिवाइडेड हैं हमारे यहाँ, जिसमें टॉप क्लास होती है क्लास वन। इनका जो रिक्रूटमेंट होता है, इनकी जो पहचान, इनको जो निकाला जाता है, हीरे होते हैं ये, हीरो को तराशा जाता है। एक UPSC नामक की परीक्षा आयोजित की जाती है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, UPSC यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसको आमतौर पर IAS की परीक्षा सब बोलते हैं, है ना। वहाँ पर जो ASP निकाले जाते हैं वो IPS पोस्ट के जरिए निकाले जाते हैं। अब UPSC में तो कई ढेर सारी पोस्टेज हैं, IAS की पोस्ट है, IPS की पोस्ट है, आईएफएस की पोस्ट है, आईआरएस की पोस्ट है, है ना। तो डिफरेंट पोस्ट है। लेकिन जो ASP बनते हैं या पुलिस विभाग में जो आते हैं डायरेक्टली बड़े पद पर, वो IPS के थ्रू, इंडियन पुलिस सर्विस के थ्रू आते हैं। इनकी पहचान होती है, तीन स्टार इनके कंधे पर होता है और IPS की बैच लगी होती है। और जो ASP पोस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट बात कह रहा हूँ, ASP जो पोस्ट होती है वो ट्रेनिंग पोस्ट है, यानी चार साल की ट्रेनिंग है तो ASP पोस्ट ट्रेनिंग प्लस एक साल की सर्विस मिलाकर ASP पोस्ट होती है। और जैसे ही ये कंप्लीट हो जाती है आपकी ट्रेनिंग और आपकी सर्विस स्टार्ट होती है, तो आप ASP से डायरेक्ट एडिशनल SP बन जाते हैं। याद रखिएगा, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस और एडिशनल सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस में अंतर है।
अब दूसरी तो और बातचीत करते हैं, यहाँ तो हम लोगों ने ASP की बात कर ली, अब DSP की बात करते हैं। तो DSP को हम लोग बोलते हैं डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, और ASP को क्या बोलते थे? असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, है ना, दोनों में तो अंतर है। DSP को हम आमतौर पर आम बोलचाल की भाषा में डीवाईएसपी भी बोल देते हैं, डिप्टी SP भी बोल देते हैं, कहीं कहीं जगह एसडीपीओ बोलते हैं। एसडीपीओ क्या होता है? एसडीपीओ को बोलते हैं सब डिविजनल पुलिस ऑफिसर बोलते हैं। और कहीं कहीं इनको हम लोग डायरेक्टली आम बोलचाल की भाषा में सीओ टर्म भी यूज़ कर लेते हैं, सीओ यानी कि सर्कल ऑफिसर। तो बहुत इन सभी चीज़ों से बहुत सावधानी से फ़र्क करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आने वाले समय में आप लोगों को कई इंपॉर्टेंट और भी वीडियोस मिलेंगी, तो आप कमेंट करते रहिएगा, बताते रहिएगा जो भी आपको जानकारी प्राप्त करनी है। ये भी क्लास वन ऑफिसर होते हैं, लेकिन ये स्टेट गवर्नमेंट के क्लास वन ऑफिसर होते हैं। और ASP क्या होते थे? ASP सेंट्रल गवर्नमेंट के क्लास वन ऑफिसर होते थे, ठीक है। दूसरा कि रिक्रूटमेंट जो DSP की होती है वो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन की जो स्टेट की एग्जाम्स होते हैं, जैसे यूपी में बात हो जाए तो UPPSC होगी, एमपी में एग्जाम होगी तो एमपीपीएससी हो जाएगी, है ना। तो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के जो एग्जामिनेशन होते हैं उनके थ्रू ये रिक्रूट किए जाते हैं। और जो ये IPS का तगमा है जो ASP को परीक्षा के बाद ही मिल जाती है, वो DSP को मिलने में छः से दस सालों का कड़ा संघर्ष सर्विस इनका लगता है, तब जाकर IPS की पोस्ट इनको मिलती है। और पहचान की बात कर लें तो इनके कंधे पर तीन स्टार लगा रहेगा और स्टेट का नाम बैच वहाँ पर मेंशन होगा। ये ट्रेनिंग, इनकी कोई ट्रेनिंग लेवल पोस्ट नहीं होती, जैसे ASP है ये ट्रेनिंग लेवल पोस्ट है, लेकिन DSP कोई ट्रेनिंग लेवल पोस्ट नहीं है, सर्विस पोस्ट है। आठ से बारह साल की सर्विस के बाद जो DSP हैं वो एडिशनल SP बनते हैं, आठ से बारह साल की सर्विस के बाद। और सबसे इम्पोर्टेंट बात करूं कि ASP जो है, जो UPSC के थ्रू रिक्रूट किए जाते हैं, ये आमतौर पर रिटायरमेंट इनकी होती है एडीजीपी या डीजीपी बनकर, यानी additional director general of police या फिर डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस होकर ही रिटायर होते हैं आम एक जनरल पर्सपेक्टिव में। लेकिन वहीं DSP की बात करूँ तो इनकी रिटायरमेंट जो होती है एज अ डीआईजी और आईजी, डिप्टी आपके इंस्पेक्टर जनरल या इंस्पेक्टर जनरल के पोस्ट पर जाकर हो जाती है। तो आई होप कि डिफरेंस तो क्रिएट आपने कर लिया होगा। तो ओवरऑल जो जनरल पर्सपेक्टिव निकल कर आता है कि ASP हमेशा DSP से बड़ा है, ASP पोस्ट सेंट्रल गवर्नमेंट की पोस्ट है, DSP स्टेट गवर्नमेंट की पोस्ट है। और आई होप कि ये डिफरेंस आपने आम बोलचाल की भाषा में जान लिया होगा। ऐसे ही ढेर सारी वीडियोस को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट पूरी पुलिस विभाग की लिंक है, उसमें डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस आपको मिल जाएंगे और आप अपनी जानकारी ऐसे बढ़ाते रहिए और भी अपने कमेंट करते रहिए। Best of luck, thank you so much.